स्वागत है आप सभी लोगों का मेरे चैनल S2T में है आज के शोव साइंस थर्जटे में हम एटोमिक क्लॉक्स के बारे में बात करेंगे तो आये जानते हैं अटोमिक्स क्लॉक से पहले आपको क्लॉक का समझना पगए यह घड़ी है क्या यह क्या है तो सबसे पहले यह समझी के जी अपने के लिए दूरी है inevitably वैसे ही यह料 Matt इसको दो तीन चीज करना होता है, सबसे पहला होता है, मेजर करना होता है, कि कितना, मतलब दो सेकेंड, एक मिनट, कितना, आप समझ रहे हैं, दूसरा होता है, कि कीप करना, इसको गिनते रहना होता, यह तिक डम चीज है, क्योंकि समय एक चौथा आयाम है, हम लोग कहते हैं, में दुनिया में रते हैं थ्रीडी वल्ड है मारा फॉर्थ दिमेंशिन टाइम है तो इसलिए टाइम को में आपते रहना पड़ता है टाइम को छोड़ नहीं सकते जैसे टेप तो आप फोल्ड कर रहे हैं घड़ी ऐसा नहीं कर सकता आपको गिनना पड़ेगा कि ठीक है तो आपको समय को नापना भी है प्लस गिंते भी रहना है तो यह दो चीज़ा है फिर एक आखरी पार्ट होता है कि दिखा सके हम लोग को कि कितना टाइम हुआ है और इसमें इसका हाल जरूरी है कि यह छोटा हो मतलब यह एक दिन को काट सके छोटे हिस्तों में जैसे मतलब वह साथ हिसो को साथ हिसो में काटी है तो आपको सेकेंड मिलेगा तो इसलिए आप देखते हैं जो सोलर क्लॉक है वह भी बनाया गया था कि सुबह चार वज़े से लेके रात आट बजे तक दिखा सके कभी तो उतना नहीं दिखाएगा लेकिन आपको जनरली एक आइडिया मिल जाता है कि ठीक है बाई मतलब आपका टाइम चार बजा है कि तीन बजा है कि दो बजा है यह आपको पता होना चाहिए ऐसा नहीं बताना चाहिए कि दिन है रात है रात पता चल जाते तो इसको दिन के अंदर बताना पड़ता है तो यह घड़ी का काम तो घड़ी जो है चल कैसे रहा है, हर घड़ी में, चाहे आज का बना हो, चाहे 1990 का बना हो, उसमें उसलेटर होता है, यह उसलेटर क्या है, तो आप यह समझे घड़ी बता रहा है आपको एक सेकंड हो गया, वो कैसे जानता है एक सेकंड हो गया, जैसे यह मेरा घड़ी है डिजिटल घड़ी, यह बता रहा है कि 1 second pass हो गया, इसको कैसे पता है, हो गया, उसी केल्छे हम लोग oscillator का इस्तमाल करते है, oscillator समझी हर घड़ी का core और standard होता है मतलब घड़ी केतनी अच्छी है यह को oscillator पर अगर और घड़ी में कितना टाइम भीत रहा है वह oscillator का ही standard होता है तो यह तिगडम क्या है तो इसको आप यह समझी कोई भी चीज है कोई भी चाहे वह pendulum हो चाहे वो tuning fork हो, चाहे वो quads oscillator हो, वो एक beat create करता है, जो regularly होती है, जैसे pendulum है, तो वही, beat होना चाहिए, और regular होना चाहिए, मतलब जो भी इसका beat है, फरक नहीं पढ़ता है, यह एक मिनट में सिर्फ एक बार करता है, फरक नहीं पढ़ता है, फरक नहीं पढ़ता है, यह एक second के अधर 13,000 करता है, उसको जो भी कर रहा है, वो regularly करें, ठीक है, वो 13 Hz पर चलते रहो, उकना नहीं है तुमको, फिर इसका independence होना चाहिए, वो बहुत हाई होना चाहिए, मतलब कि, जैसे कि solar clock आपने बनाए, जो सूर्य की घड़ी आपने बना दी, बादल आगे आपका तो आपने बालू का घड़ी बनाया, बालू आपमाली जाए, महीन नहीं था, तो धीरे धीरे जाएगा, आपका ठाइमी घड़बर हो गया, तो समझ लीजिए, और वो बालू का घड़ी में ही सब से बड़ा प्रण के, आप यूस करते रहे है, करते रहे है, एक टाम के बाद बहुत ज़्यादा तेज चलने है, क्योंकि बालू घिस जाएगा अंदर, और जब वो घिस जाएगा तो फटा फट चलने लगेगा, तो इस कारण से आप यह समझे कि यह सब इंफ्लूएंस से फ्री रहना चाहिए, मतलब कोई भी चिस हंड़र प्रसेंट इंफ्लूएंस लेकिन 12 गंटा एक मिनट, 12 गंटा दो मिनट पीछे, 12 गंटा पांच मिनट आगे ही यह हो जाता है, क्योंकि पेंडूलम का उतना रिलाइबल यह आप नहीं बना सकते, आप यहीं पंडूलम लिजेगी, यहीं मेटल से बनाएगा, यहीं कियागा, आप दोबरा बनाएगा, पिंग्स होने चाहिए, फिर जो आज के घड़ी हैं, जो आपका हर जगा मिलता, चाहिए, वो टाइटन हो, चाहिए, सोनाटा हो, चाहिए, कुछ भी हो, उसमें यह कोर्ट्स ऑसलेटर होता, यह उसलेटर जो है, यह वाइवरेट कर रहा है, और यह सेकंड में बहुत बार गड़ी अच्छे चलेगे, उसलेटर अच्छा नहीं है, कोई मतलब नहीं है, तो यह है उसलेटर, तो प्राब्लम क्या है हमारा कॉर्ट्स ऑसलेटर का, सबसे पहला कि हमारा कॉर्ट्स का जो टिक्स है, वो बहुत धीमा है, मतलब वो एक सेकंड को आप कितना हिस्से में का जैसे कि आपका मोब्लाइप जिसमें जो फ्रिक्वेंसी में कम्विकेशन हो रहा है, वो गीगाथ में होगा, आपका प्रोसेसर वो खुद भी गीगाहर्स में होगा, आपका टेस्टॉप प्रोसेसर 9-5 घीगाहर्स तक मैं चलता है दो समझ सकते कि काम चलने वार्ट ह onस qa और Gigahertz चाहिए तो यह तो किलो हट्स में तो कॉट्स था पही समझ लिए कि एक सेकंड को बहुत छोटा नहीं कर सकता है मतलब बहुत छोटे हैस्सों में नहीं बाठ सकता है तो फिर एक तो वह प्रोब्लम होगे कि एक सेकंड के अंदर जिसे कहते हैं वह जाधा अच्छा नहीं है फिर दूसरा यहाता है कि टेंपरिचर डिपेंडेंट है मतलब कि आप गर्मी में आपका घड़ी जो है थोड़ा आगे चलने लगेगा और ठंडे में थोड़ा पीछे चलने लगेगा ऐसे तो काम नहीं चलेगा यह तो वही वाप है वह होता गए कि क्रिश्टल का एक फिक्स टेंपरिचर पर रख पाए जैसे आपने बोल दिया कि यह क्रिश्टल है इसको पचास डिग्री सेल्सियस पर रख देते हो तो यह एकदम परफेक्ट चलेगा ठीक है तो हम लोग मतलब ऐसा तो क्रिश्टल नहीं बना जी सकते ह जो हर टेंपरिचर पर फिक्स रहा है लेकिन ठीक है बना कि जो पचास डिग्री पर रख दीगे अगर वह तेंपरिचर कम होने लिगा हीटर से उसको पचास डिग्री पर रख देंगे तो इसलिए अवन का इस्तमाल करके हम लोग को उसलेटर को संभाद सेंगे अब उसके कि इसके बार भी फज फैक्टर में तो कितना यह फिसल रहा यह बहुत हाई होता है तो आपको एक सिंपल आइडिया देने के लिए आप ऐसा समझे कि अगर आप घडी को जैसे मेरा यह है खडी एक महीने तक चलाते हैं यह 15 सेकंड ऊपर या पीछे नीचे जा सकता है इसका मतलब कि आपका दो महीने में आप एक मिनट फिसल जाईएगा तो यह बहुत खराब भाई है इतने इतने में काम नहीं चलेगा मतलब कुछ साल के अंदर ही आप घडी दिन में मिस्स करने लग जाएगा तो यह तो काम चलेगा नहीं प्लस वो भी वो सब का भी चली माली प्रिक्वेंसी पर नहीं काम करेगा क्लोज एनाफ है मतलब जो हमने हर्ट बदाया मतलब 32 किलो हर्ट जो है वहां तक पहुंच जाएगा लेकिन उसके आखरी वाले जैसे किसी में 327864 किसी में होगा 327682 पॉइंट में बता रहा हूं तो आप यह समझ सकते कि एक हद तक आ हमारा प्रॉब्लम हमारा घड़ी अटक इसी ले गया कि ऑसलेटर जो है यानि को है वह ज्यादा आगे नहीं ले जा सकते जैसे ऑवन क्रिश्टल ऑवन का इस्तमाल करके कि यू ऐसे पहले बनाता था जिसमें उनके सेकंड को डिवाइड किया गया था हंड़ेड हर्ट से हं और उसके उन्होंने तीन-चार क्लॉक लगाया और सबको ओवन हीट किया ताकि एवरेज कर लें और गलती नहों लेकिन तब भी आप हांड़ेड किलो हट्स तो बहुत छोटा चीज है तो हम लोग आते हैं एक्टम पे तो एक्टम पे क्यों आना चाहते है पहले आप यह सम एक ही जैसा भी करता है तो यानि वह प्रॉपर्टी आप तोड़ दिया मतलब कुछ जा नहीं नीचे चले गए इसलिए हम लोग करते हैं तो आपको तोड़ दिया तो आपका पस लोहा नहीं है तब आपका सब अटॉमिक पार्टिकल हो जाएगा इसलिए समझी एक्टम इस इससे नीचे आप नहीं तोड़ सकते इसका फाइदा यह होता है कि हर एलमेंट जो है चाहे वो लुहा हो चाहे अलमुनियम हो चाहे है जो भी हो उसका अपना एक नैच्टरल ऑसिलेशन होता है तो अब एक एक जांपल देते हैं कि जैसे सीजियम है यानि कि मतलब बहुत हाई होता है कितना हाई आपको हमने बता है कि वह बेरली 30 किलो हर्ट्स में चल रहा था यह जनाब जी 9.1 GHz पर चलते हैं तो समझ लिए बहुत फास्ट है और अगर आप किसी से पूछेगा कि एक सेकंड का कितना हिस्सा होता है तो यहीं बोलेगा 9.192 मतलब अगर इतना GHz हो गया मतलब इतने बार अप डाउन अप डाउन हो गया तो आपका एक सेकंड बीत गया और सबसे बड़ा बात मैंने आप बता है क्रिस्टल को आप कितना भी यह मतलब को इतना भी महनत के लिए दो एक जैसा नहीं बना सकते यहां पर यह उल्टा है यहां पर पर अंतर नहीं होता है यानि कि आप जैसमाली आप मतलब इंडिया में माइनिंग किया और आपको सीजियम 133 मिला उसका भी वही फ्रिक्वेंसी होगा जो आपको पाकिस्तान पर खोदने में मिलेगा तो यह आप समझ ले पूरे यूनिवर्स में कहीं पर भी अगर आपको यह मेटीरियल मिलता है और उससे अब गाड़ी बनाते वह एक्जम एकुरेट बनेगा तो इसलिए आप समझते होंगे कि हम लोग क्यों इसके पीछे इतना पागल है एक तो स्पीड बहुत जाद है मतलब एक सेकंड को बहुत लंबा कर सकते हैं और बहुत प्रिसाइसली का लेकिन मैं उससे प्रिंशफल बता देना चाहता हो की क्या है यह करक्या रहे हैं तो सबसे पहले हम लोग क्या करते हो क्या मतलब हम लोग उस पर या तो लेजर मारते हैं या मेजर माते हैं और यह पात ध्じゃां दिशीक एकशाइं की बाद कि जारी है जैसे है जो चेम्बर् ढूसे मेंजर का माईक्रो वेव लेसर उससे अपने एकसाइट किया तो आप तो पढ़ी है केमेस्टी में कि हर जब भी को चीज़ होता है वो ठंड होना चाहता है वो चिल करने के-लिए energy ड््रॉप करता कैसे आपको याद ही होगा है मतलब chemistry पड़ा होगा कि जब भी कोई atom अपना higher energy state से नीचे energy state में आता है वो photon release करता है अब यह photon release और सबका खोटन सेम है लेकिन हर फोटन की टेसे लेगा कहीं है पर आपको अल्ट्रा वाइलेट मिलेगा कई आपको रेडियो मिलेगा कहीं पर इन्फेरेड मिलेगा तो यह जो फ्रीकवेंसी निकल रहे है यह है हमारा काउंटर मजलब जो मैंने औ Widis टेटना किक टिक टिक हम लोग यहीं टिक पे बनाया एक दम सेम चलेगा वो एक माइक्रो हर्ट का भी इधर उधर नहीं होने वाला है तो यह बात आप समझ लिए इसलिए हम लोग इसके पिछा आते हैं तो जब भी यह इलेक्ट्रोन चिल माता है हमने गरम कर दिया चिल मारा वो उसने फ्रिक्वेंसी निकल दिया उसे हम यहां तक तो अभी तक हम लोग एक्जाक्ट जैसे ही बात करें तो यह इतना क्यों हुआ है इसके लिए तो इसकी प्रॉपर्टी चेंज हो जाती है हर अलिमेंट का मतलब जो भी आटमी क्लॉक है उसमें एक प्रॉपर्टी डिक्ट किया जा सकता है जैसे कि एक एक्सांपल सब्सक्ति देने के लिएक खाऊंगा गॉदिम का जो स्केंडर्ड क्लॉक इस्त्माल किया जाता है जो आपके मॉबाय टावर में होता है अगर रुबिम पर्फेक्ट्ली सिंक है यानि का यह जो आउट्पट है मैच कर रहा है तो यह होता है कि ओफेक्र ऑपे जैसे ही यह हो पा रहा है मतलब मालजी आपके ने जो मेजर डाल या नि जो आपने अफ्रिक्वेंसी डाली वह सही नहीं था मैने इसलिए लेजर और मेजर एक फिटवेंसी पर आपूट देते हैं वह आपका सही नहीं था फिजले वहाँ पर धड़ाग से यह ठ्रांसपरेंट हो जाता है आपका detector detect करेंगा भाई transparent हो गया तो यही एक important बात है यहां तक आपका घड़ी एकदम simple है आपने laser से बनाया मेजर से बनाया यहां तक आप एकदम simple लेकिन क्योंकि प्रॉपटी चेंज हो जाती है atom की मतला atom accept ही नहीं करेगा कोई और चीज का उसकी behavior बदल जाएगी वह अपडेटर कर सकते है इसका बहुत सारा तरीका उतर जैसे मैंने आपको रूबीडियम में बता है कि रूबीडियम फिसलेगा तो atoms तुरंद बता है भाई तुम फिसल गए हो आजाओ वापस तो आप समझी यही है रीजन की हम लोग लोग बनाते हैं तो आपको मैं थ्वास एक्जांपल देना चाहूँगा कि यतने तरग अटमिक लॉक साथ है जैसे एक रूबीडियम अटमिक लोग जो इ हर चीज से बनाया जा सकता है लेकिन कुछ चीज में असानी से बनता है कुछ चीज में मुश्किल से बनता है तो मर्करी आइन को लाग नासा बना रहा है कि आपने डीप स्वेस मिशन में उनको घड़ी चाहिए है तो यह इसका इस्तमाल करेंगे सुप इसे सीजियम यहीं पर स्टेंड़र्ड बने हैं, तो आप लोग को सवाल आईगा कि, सीसियम का क्यों है, क्यों नहीं है, हईडरोजन का है, या क्यों नहीं रूबीडियम का है, अब बत यह समझें कि, लोग ने एगरी कर लिया कि, इसका है, बस, और खुछ नहीं, जैसे लोग को एक मीटर तो इसलिए आपके दिन में 12 गंटे होते हैं और क्या बोलते हैं लोग ऐसे ही अपना आर्बरेटरी चीज बनाते रहते हैं इसी कारण से सब लोगों ने अग्री कर लिए कि वही हमारा है मतलब वही हमारे माई-बाफ हैं आप बोल रहे होगी मेरा क्लॉक इतना चलता किस के अगेस्ट सब लोगों ने मान लिया है तो इस बात पर उतना टेंशन मतलिए क्यों है यह कुछ नहीं बस हम लोगों ने मान लिया ठीक है चलो जैसे होता है कि मतलब एक फीट इतना होगा ठ हमने एक नमबर निकाल दिया क्या वो नमबर हम लोग नाप पारे नहीं पहले नहीं नाप पाते थे इसलिए आपको कई बास सुनते हैं कि पूराना एक्टम एक मिलियन येर में अब बोलते हैं कि एक सेकंड पंद्रा बिलियन येर में तो ऐसा कैसे हो गया तो सीजियम तो नहीं बदल गया लेकिन सीजियम का घड़ी पहले नापने के लिए बहुत महनत करना पड़ता है समझें कितनी बार वो गिगार्ट में फ्रिक्विंसी है नापने का सिस्टम बेटर हो गया पहले एक दो एक दो एकम पर काम करते थे अब आप जादा डेटा लेरों जादा आ जासा कि एतना अच्छा हो चुगा है आज का कि वह जन्रल लेलेटिविटी को दिखा देता है जैसे आपको यादी को अश्टाइन हमारे भाही जी थोड़ा ज्यादा ही मोशनल हो गया थे तो बोल ले भी हर जिंगा अपने स्पीड सभएगा यानि कि ताइम को आप नदी क कुछ और नहीं बताना है घड़ी सिर्फ घड़ी से बतातेगा तो आप समझ लिए कि हम लोग उस उंचाही तक पहुंच गया है कि इससे जादा नापने को फाइदा नहीं है मतलब अब हम लोग घड़ी को अंतरिक्ष में रखना पड़ा है इसलिए नासा इसके भी इंवे एक फूट उपर उठाई है इसका टाइम बदल जाएगा यह दोनों का क्यों क्यों कि यह तर्थी से एक फिट उद गया है तो यहां ग्रैविटी मतलब थोड़ा कम है वो थोड़ा कम आप हमको नहीं पता चलता है लेकिन आखरी आखरी का जो जीरो है उसमें पता चलता है खड़ी एतनी अच्छी हो गई है तो आप समझ सकने कि इस से आगे हम लोग नहीं जाएंगे हाँ अच्छे सच्टे मोबाइल में ज्यादा रिलाइबल ज्यादा एकुरेट ज्यादा लांग लास्टिंग यह सब बनेगा लेकिन इस से जादा उपर हम लोग में ही जाएंग मतलब इस ही सब को आप रिफाइंग किया जाएगा समझ लेजिए तो यह था मेरा प्रेजेंटेशन अटमे क्लॉक के बारे में होब करता हूं को अच्छा लगाओ कुछ सिखने को मिला अगर ऐसा है तो लाइक कर दिजिए नहीं लगा कोई बात नहीं आप डिसलाइक दबा इसलाओ करता है उब कर दो भारे में होब कर दिएक बाता है को इसलाओ कर दूदार्वाइब लेजब बाता है।